मित्रों नमस्कार, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है चंद्रमा और चंद्रमा के साथ राहु। आपकी कुंडली में यदि चंद्रमा के साथ राहु बैठा हुआ है तो आप तुरंत अपनी जन्म कुंडली, लग्न कुंडली या जन्मान चक्र खोलकर अवश्य देख लेवें, कहीं आपकी कुंडली में चंद्रमा और राहु साथ में बैठे हुए हैं तो नहीं है। आप संपन्न हैं, आपके पास बहुत पैसा है, या आप गरीबी की स्थिति में भी हैं, लेकिन आप मानसिक तौर से परेशान हैं, डिप्रेशन में हैं, या आपके ऊपर कोई ऊपरी बाधा है, या आपको ऐसा लगता है कि किसी ने आपके ऊपर कुछ कर दिया है, तो आप अपनी कुंडली खोलकर अवश्य देख लेवें। चंद्रमा और राहु कुंडली में किसी भी भाव में साथ में बैठे हुए हैं तो मानसिक स्थिति खराब हो सकती है। कुछ परिस्थितियां ही ऐसी होती है कि उसमें इनकी नकारात्मकता कम हो जाती है, तो व्यक्ति में जो मन स्थिति है वह खराब होना, नकारात्मक होना, डिप्रेशन में आ जाना, तनाव में आ जाना, मानसिक स्थिति अच्छी नहीं होना, ऐसी स्थिति में हो सकता है। आप यहाँ पर एक कुंडली देखें, इस कुंडली में बारह भाव दिए हुए हैं और बारह ही भाव जो हैं उसमें किसी भी भाव में यदि इस प्रकार से राहु और चंद्रमा साथ में बैठे हों, और कोई भी ग्रह साथ में हो सकता है, लेकिन राहु चंद्रमा तो साथ में होने ही चाहिए, तो व्यक्ति परेशान होगा। हड़बड़ाहट में यदि आप कोई निर्णय लेंगे, आपने बिना सोचे समझे कोई निर्णय लिया तो आप परेशान हो सकते हैं। यदि आपको तैरना नहीं आता या आप अच्छे तैराक नहीं हैं और पानी में कूदते हैं, तब भी पानी से भी आपको समस्याएं हो सकती है। चंद्रमा सुख का कारक भी है। सुख किसे कहेंगे? सारी सुविधाएं आपके पास है लेकिन आप सुखी नहीं हैं। उसका कारण भी यही हो सकता है कि राहु और चंद्रमा कुंडली में कहीं साथ तो नहीं। चाहे आपकी अनबन आपकी पत्नी से हो, माता पिता से हो या अन्य बाहरी किसी व्यक्ति से हो, तनाव में हैं आप, तो राहु जो है वह चंद्रमा के साथ बैठकर आपको मानसिक तौर से परेशान करेगा। इसके साथ ही राहु जो है वह गूढ़ रहस्य वाला है। चंद्रमा बहुत कोमल ग्रह है, राहु बहुत ही पापी ग्रह है, चंद्रमा कोमल ग्रह है। उसके साथ यदि राहु बैठ जाएगा तो व्यक्ति शंकालु प्रवृत्ति का भी हो सकता है। व्यक्ति को बार बार शंका हो जाती है, छोटी छोटी बातों पर शंका करेगा, तो यह अच्छी स्थिति नहीं है। हीन मानसिकता हो जाती है।
और इसको बहुत से पंडित लोग ग्रहण युति बोलते हैं। बहुत सी बार आपने देखा होगा अमावस्या के आसपास ऐसी युति हो जाए तो ग्रहण हो जाता है, लेकिन यह ग्रहण युति तो नहीं कह सकते, लेकिन राहु चंद्रमा की जो युति है वह श्रेष्ठ युति में नहीं आती है। मित्रों, चंद्रमा आंखों का भी कारक है। आपकी जो आंखें हैं और विशेषकर लेफ्ट आई, लेफ्ट वाली जो आंख है, बाई आंख, इसका कारक भी चंद्रमा है। यदि आपकी लेफ्ट आंख में कोई समस्या है तब भी राहु चंद्रमा साथ में होने की वजह से हो सकता है। लग्न में, बारहवें भाव में, द्वितीय भाव में राहु चंद्रमा साथ में हो तो आंखों में समस्या होती है। छठे आठवें भाव में राहु चंद्रमा हो तब भी ऐसी समस्याएं होती है। ऐसे व्यक्ति को जल्दबाजी में निर्णय नहीं लेना चाहिए। रक्त का कारक चंद्रमा है, खून की कमी हो जाना, क्योंकि चिंता रहेगी तो खून की कमी भी होगी। और जुकाम, खांसी, फेफड़ों के रोग भी हो जाते हैं। बहुत सी बार कम उम्र में ही सन्निपात जैसी समस्याएं भी हो जाती। व्यक्ति एक एक बात को दस दस बार बोलेगा और उसकी मानसिक स्थिति ऐसी खराब हो जाती है कि उसे कुछ पता नहीं चलता है, क्या खा रहा है, क्या पी रहा है, किसी का पता नहीं चलता। तो बुढ़ापे में या कम बुढ़ापे में भी ऐसी स्थिति हो जाती है, बहुत से लोगों में हमने देखी है। माता के स्वास्थ्य में भी उतार चढ़ाव हो जाता है या माता को भी टेंशन रहती है, तब भी ऐसी स्थिति हो जाती है। चंद्रमा को पक्ष बलि बोलते हैं। पक्ष बलि हो तो बहुत अच्छी स्थिति होती है। कहने का तात्पर्य, यदि आपका जन्म पूर्णिमा के नज़दीक हुआ है, पूर्णिमा से पाँच सात दिन पहले या पाँच सात दिन बाद तक हुआ है, तो चंद्रमा फिर भी बली होता है। लेकिन अमावस्या के नज़दीक यदि जन्म है, चार पाँच दिन पहले अमावस्या के या चार पाँच दिन बाद अमावस्या के, तो चंद्रमा यहाँ बहुत ज़्यादा कमज़ोर स्थिति में हो जाता है और राहु के साथ बैठा है तो फिर मामला बहुत ही गड़बड़। धन के मामले में भी हमने बहुत सी कुंडलियों में देखा है कि धन के मामले में भी राहु चंद्रमा की स्थिति खराब हो जाती है। सोर्स ऑफ इनकम में भी राहु चंद्रमा की युति नुकसान देती है। व्यक्ति की आय पर भी इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। गुप्त शत्रु जो है वे परेशान करते हैं। तो इस विषय पर आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपकी कुंडली में कहीं राहु और चंद्रमा कहीं साथ में तो बैठे हुए नहीं है। आप खोल कर देख लें। यदि आप मानसिक तौर से परेशान हैं, आपको चिंताएं ज़्यादा रहती है, तो हो सकता है आपकी कुंडली में यही योग पड़ा हुआ हो, बैठा हुआ हो, दोनों का योग। मित्रों, अभी मैंने एक थोड़े दिन पहले कोरोना वायरस पे वीडियो बनाया था, आपने उसको देखा होगा। कोरोना वायरस बहुत गंभीर अवस्था में आ गया है। आपने बाहरी भारत में तो इसकी स्थिति बहुत ही सामान्य है, लेकिन इसको बड़ा चढ़ा के दिखाया जा रहा है, हालांकि ऐसी कोई स्थिति नहीं है, इसलिए चिंता का विषय नहीं है, मैं पहले भी बता चुका हूँ। लेकिन कुछ देश ऐसे हैं जो उल्टा सीधा निंदित काम किए, उन्होंने निंदित चीज़ें खाई, तो राहु चंद्रमा की युति में व्यक्ति निंदित कार्य भी करता है। आप देखें तो यहाँ समझें कि ग्यारह सितंबर दो हज़ार उन्नीस से ग्यारह सितंबर दो हज़ार उन्नीस से उन्नीस मई अर्थात बीस मई के दिन दो हज़ार बीस में बीस मई दो हज़ार बीस के दिन राहु आर्द्रा नक्षत्र से उतर के दूसरे नक्षत्र पर मृगशीर नक्षत्र पर चला जाएगा। लेकिन ग्यारह सितंबर दो हज़ार उन्नीस से बीस मई दो हज़ार बीस तक यदि राहु आर्द्रा नक्षत्र पर है और इस दरमियान चंद्रमा भी उसके साथ महीने में एक बार अवश्य आता है, लगभग तीन दिन रहता है, सवा दो दिन, तीन दिन, तो ऐसी स्थिति में स्थिति गंभीर हो जाती है। जैसे आप देखें तो अभी नवंबर से देख लें मैं तो पंद्रह, सोलह, सत्रह नवंबर, दिसंबर में बारह, तेरह, चौदह, जनवरी में नौ, दस, ग्यारह, इसी प्रकार फरवरी में यदि आप देखें तो पाँच, छः, सात फरवरी, मार्च में देखें तो तीन, चार, पाँच और इकतीस मार्च को आएगा ये वापस। और अप्रैल में देखेंगे तो एक, दो अप्रैल, सत्ताईस अप्रैल, अट्ठाईस अप्रैल, उनतीस अप्रैल को भी राहु चंद्रमा की युति होगी। इस दरमियान पैदा होने वाले बच्चे भी हैं, उनकी कुंडली में भी राहु चंद्रमा साथ में होगा, क्योंकि मिथुन राशि जिन बच्चों की होगी और आर्द्रा नक्षत्र होगा। आर्द्रा नक्षत्र में नाम कौन कौन से आते हैं? कु, ग, अंग और छ। जैसे यदि कोई लड़की है तो कुसुम नाम है, छाया नाम है, लड़का है तो घनश्याम नाम है। तो इस प्रकार के जो नाम आएंगे आर्द्रा नक्षत्र में आते हैं। और आर्द्रा नक्षत्र बहुत तीक्ष्ण, बहुत तेज और दारुण खराब नक्षत्र है। इस नक्षत्र पर राहु आता है या स्वाति नक्षत्र पर राहु आता है या शतभिषा नक्षत्र पर राहु आता है, और इन नक्षत्रों में राहु की युति के समय चंद्रमा भी राहु के साथ जिस जिस दिन में आएगा, जिन जिन दिनों में आएगा, उस समय इस प्रकार के संक्रमण विषाणु फैलते हैं। हमारे ज्योतिष शास्त्र शास्त्र में विषाणु फैलाने वाला, जिसे हम वायरस बोल रहे हैं, इस विषाणु को फैलाने वाला राहु है। सूर्य शनि की युति भी होती है, लेकिन राहु विषाणु फैलाता है। तो कोरोना वायरस जो है, कोरोना वायरस उसको फैलाने वाला यदि ज्योतिष शास्त्र की दृष्टि से देखें तो राहु ऐसा ग्रह है जो ग्यारह सितंबर दो हज़ार उन्नीस से बीस मई दो हज़ार बीस तक रहेगा और इसी के कारण यह वायरस फैलता जा रहा है। इसमें ठंडक का भी बड़ा रोल है। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में ठंड बहुत रहती है तो यह कीटाणु मरता ही नहीं और उस दरमियान राहु अठारह साल में एक बार वापस इसी राशि पर आता है। तो इसी नक्षत्र में होने के कारण, आर्द्रा नक्षत्र, विशेषकर आर्द्रा नक्षत्र में होने के कारण, और साथ में जब जब चंद्रमा आता है उन दिनों में, जो दिन मैंने बताए थे अभी, उन दिनों में वह संक्रमण ज़्यादा फैलते हैं। चाहे कोई भी देश हो, उन दिनांकों में उनको इन तारीखों में विशेष ध्यान देना पड़ता है। मैंने एक उपाय भी बताया था कि यदि कोरोना वायरस से बचना है तो आप भीमसेनी कपूर, लोबान, गुग्गल, फिटकरी और साबुत नमक, पुराने ज़माने में साबुत नमक खाते थे, वो साबुत नमक पांचों बाजार से साबुत लेकर आएँ, सौ सौ ग्राम या दो दो सौ ग्राम मात्रा में लेकर आवें और उसमें यदि दो सौ ग्राम लाते हैं सभी तो उसमें दो सौ ग्राम गाय का घी शुद्ध मिला लेवें और इसको पीस कर शाम के समय रोज इसका धूप करें कंडे के ऊपर, कोयले के ऊपर, तो आपको राहु से जो नुकसान हो रहे हैं या ये जो कोरोना वायरस या अन्य जो संक्रमण है इससे लाभ मिलेगा। वैसे भी यदि आप मास्क भी चेहरे पर लगाते हैं तो उसमें भी कपूर की मात्रा होती है और भीमसेनी कपूर शुद्ध कपूर है, अन्य कपूर का इस्तेमाल मत कीजिए। आजकल लोग लाभ के लिए उल्टे सीधे मास्क बेच रहे हैं, दो रुपये का मास्क है उसको पचास रुपये में बेच रहे हैं, सौ रुपये में बेच रहे हैं, तो यह भी गलत है और उसमें कपूर की ही मात्रा होती है। तो कपूर यदि आप भीमसेनी अपने जेब में रखते हैं तब भी आपको लाभ मिलता है। इसके अलावा आप नियमित महामृत्युंजय मंत्र का पाठ करें और भगवान शिव का रुद्राभिषेक भी करते रहेंगे। हर अमावस्या के दिन, प्रदोष के दिन यदि कोई व्यक्ति जिसकी कुंडली में राहु चंद्रमा साथ में बैठे हुए हैं और मानसिक स्थिति ठीक नहीं है और मैंने जो समस्याएं बताई ये सारी समस्याएं हैं, तो वह व्यक्ति रुद्राभिषेक अवश्य करे। कम से कम साल में दो तीन बार तो अवश्य करना चाहिए और ओम नमः शिवाय मंत्र का भी उसे प्रतिदिन जाप करना चाहिए। एक सौ आठ अर्थात एक माला ओम नमः शिवाय की और महामृत्युंजय मंत्र की जाप भी करने चाहिए। जल्दबाजी में निर्णय नहीं लेने चाहिए। अपने पिता, अपनी माता, अपने परिवार से सुख शांतिपूर्वक रहने के लिए आपको यह उपाय अवश्य करने चाहिए। अपनी पत्नी, अपने रिश्तेदारों से, अपनी संतान से भी यदि आप पीड़ित हैं या किसी प्रकार की कोई शत्रुता है या गुप्त रूप से पीड़ित हैं लेकिन बाहर नहीं दिखाना चाहते, तो इस उपाय को करें, आपको मानसिक शांति मिलेगी।
और इस कुंडली को ध्यान से देख लें, राहु और चंद्रमा यदि आपकी कुंडली में साथ में है तभी यह समस्या बनती है। इससे डरने की आवश्यकता नहीं है। शिव की उपासना करें और आनंद करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।